दोस्तों आप देख रहे हैं देशी उपचार चानल आज आपको हम टमाटर के नुकसान के बारे में बते हैं गि टमाटर के फाइदे जानकर अगर आप इसे खाने में जुटे हैं तो जान ले कि इसके नुकसान भी हो सकते हैं व्यंजनों में भरपूर इस्तमाल किये जाने के साथ ही जमाटर सलाद का भी एहम हिस्सा रहते हैं इसके फाइदों की बात करें तो यह केंसा से बचाव के लिए दिल से जुड़ी कई तरह की समस्याओं में खुन साफ करने में शरीर से विशेले पदार्थ दूर करने में कॉलेस्टरॉल के स्तार को नियंतरित करने और आखों की रोशनी को ठीक रखने के लिए बहुत फाइदे मंद है हाला कि तमाम फाइदों के बावजूद इसके नुकसान भी हैं तमाटर में बहुत अधिक मात्रा में अमली अता होती है इस वजह से इसका अधिक इस्तमाल एसडिटी का कारण हो सकता है और इससे सीने में जलन की शिकायत रहने लगती है तमाटर के बहुत अधिक सेवन से पेट दर्द और गैस की समस्या हो जाती है टमाटर में कुछ ऐसे केरोटे नौध होते हैं जो इम्यून सिस्टम को प्रभावित करते हैं कच्चा टमाटर बहुत अधिक खाने से इम्यून सिस्टम पर बुरा असर पड़ता है टमाटर के बीज सबसे अधिक नुकसान पहुचाते हैं अगर आप टमाटर सलाद में खा रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि कम से कम बीज आपके पेट में जाए दरसल ये बीज आसानी से पिछते नहीं हैं और अकसर किद्नी में पत्री की वजह बनते हैं टमाटर का बहुत अधिक सेवन करने से शरीर से दुरगंद तक आर सकती हैं टमाटर में टरपीन्ज नामक एक तत्व पाया जाता है पाचन क्रिया के दोरान जब यह तत्व तूटता है तब तन की दुरगंद की वजह बनता है दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट करें दोस्तों हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे हमारी हर वीडियो आपको मिल सकें हमारे चानल को सब्सक्राइब करना फ्री है मुफ्त है धन्य बात दोस्तों